कश्मीरी पंडितों पर बनी फिलम दा कश्मीर फाइल्स को आज दादा साहेफ फाल के अवार्ड जो है वो मिला है और आपको बता दूं कि लगा था जब ये मूवी रिलीज होई थी उसके बाद बहुत सारे कश्मीरी पंडितों ने जब ये मूवी देखी थी थेटर में हैं उनके दवारा रोया था और कहीं न कहीं जो है ये दावा किये गा था कि हाँ उनके साथ सब कुछ ऐसा ही हुआ है लेकिन उसी के अलग अपोजिट बात की जाए तो बहुत सारे लोगों ने ये कहा था कि ये कश्मीरी पंडित लोगों की भावनाओं को महज एक इस फिलम के जरी जो है उनका वोट जो है लिए गए है उनकी भावनाओं के साथ जो है वो खिलवार किया गया है लेकिन आपको ये बता दे कि आज कश्मीर फाइल्स मूवीज को जो है दादा साहे फॉल के जो अवार्ड है वो मिला है और वहीं पर आपको बता दे कि आपक कश्मीर फाइल को बेस्ट फिलम का वॉर्ड मिला है दादा साहिफ फॉल के इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल 2023 का वॉर्ड मिला है और वहीं पर बेस्ट एक्टरिस का वॉर्ड आलिया भट गूंगा भाई काथिया वाडी है फिलम को मिला है वहीं बेस्ट एक्टर का वॉर् प्रमास्त पार्ट वन का बेस्ट एक्टर क्रिटिक्स में वरुंधवन भेडिये को मिला है बेस्ट प्रोमिंग्स एक्टर रिशवप शेठी को मिला है बेस्ट मोस्ट वर्सटाइल एक्टर का जो अवार्ड है वो अनुपम खैर को मिला है दा एज ओफ डाकनेस्ट बेस्ट सीरीज का अवार्ड जो है वो रूधर को मिला है और टीवी सीरीज ऑफ दा इयर अनुकमा को मिला है बेस्ट टीवी अक्टरस तेजस्वनी परकाश को नागिन सीरिन के लिए मिला है बेस्ट टीवी अक्टर जैन इमाम को मिला है और फना इश्क में मरजावा अवार्ड जो है वो आज जिस तरी के से मिले हैं लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि कश्मीर फाइल्स को जो की लगातार कुछ लोग उसकी सपोर्ट में थे और कुछ लोग यह कह रहे थे कि यह मूवी महज वोट बैंक के लिए बनी है आपकी कहा रहा है कमेंड बॉक में जरूर बताएगा न जर दो कि कास्व झढका है और ड़्यों गगाइल्स अर फशर भो आव में थे खे चार साओजाए रहांकी कि यह है आपकी करता है